PMC TV नेपाल तबाई को हर पल को साथ अबस्कार, ओल्लाइन टेलिवीजन PMC TV नेपाल को प्रस्तुती नेपाल समाचार अपडेट मा स्वागत स्वागरों आजका मुख्य मुख्य समाचार सिर्शकर बाठ स्वास्तेकर्मी र सुरक्षय कर्मी को तलव कटा नगर्ण सर्कार को निर देशन नियमित खोब कारेक्रम संचालान होने मातहतका कारेल लाएलाइस सर्कुलर राजनितिक दल बिभौजन सम्मन्दिय अध्यादेश लियाऊने सर्कार को निर नयरनाया एक से दस जाना रूशी नागरीक लियर मस्को उड़ियो रोयल फ्लाइट र लगडाउन खुकुलो पार दई यूरोप अब समाचार विस्तार मा सरकार ले कोविड उन्नाईस रोक्थाम तथा उपचार कोश्मा सुरक्षय कर्मी रर स्वास्ते कर्मी को तलब कटा नगर्न निर्देशन पठाएको छा प्रहरी प्रधान कारले ले कही दिन अगी अधिकरी तह देखी माथिका प्रहरी को तिन देखी साथ दिन सम्मको तलब कटा गरी कोश्मा जम्मा गर्ने निर्देशन गर्यको छिओ उपपरधान मंत्री इस्वर पोख्रेल नेत्रुत्त को उच्चस्तरी य सम्मन्नोय समिती को बैठकले संकट को विला फ्रांटलाइन मा खट्रिय का सुरक्षय कर्मी र स्वास्ते कर्मी को तलब काटे र कोश्मा नराखने निर्देशन गर्यको हो प्रधान मंत्री कारेलाएका सचीब नाराण प्रशाद बीडारी ले प्रहरी को तलब काटने निर्देश सरकार ले य सगी पनी न गर्यको बताए प्रहरी अधिक्रीत कसाईली स्वैचीक रुपमा कोश्मा तलब काटेर जम्मा गन सकने तर अनिवार्य नहुने उनले बताए सरकारले गठन गरिको कोश्मा अन्य राष्ट सेव कर्मचारी को तलब बाट भने ओहदा अनुसार तीन देखी साथ दिन सम्मको तलब कट्टा गरेको छा कोरोना भाईरस कोविड उन्नाइस को तराष्पची इस्तगीत खोब सेवा सरकारले नियमीत संचालन गरने भाएको छा सरकारले यही बैसाक पास गते अत्यावस्यक तथा आधारवुद स्वास्ते सेवा प्रभाहा गरने निड़य गरे संगई इस्तगीत खोब कारेक्रम पुर्ववत संचालन गरने लागेको हो स्वास्ते तथा जनसंख्या मंत्रालाय मातहत को स्वास्ते सेवा विभागले कोरोना का कारण इस्तगीत नियमीत खोब सेवा नियमीत संचालन होने जनाएको विभाग का महानिर्देशक महिंद्र प्रसाद स्रेश्टली शातेई पर्देश स्वास्ते निर्देशना लाय पर्देश स्वास्ते आपुर्ती विवस्थापन केंदर शततर वट्टेई स्वास्ते कारलाय लाय परिपत्रगर्दी नियमीत खोब सेवा संचालन गरन निर्द मंत्री परिशत को सोंबार को वैठक मा एस पारे चलफल भाय को एक मंत्री ले जान करे दिये। रुसी नागरीक बोकेर रुसको बायुस्यवा कमपनी मस्क उड़ेको छा। लगडाउन एता नेपाल बाट चार हजार भंदा बड़ी बिदिसी चार्टर उडान बाट अफन मुलुक फिरता भाई सके काचन। यूरोब का केही रास्टाले कोरोना भाईरस कोबीड उन्नाइस रोक्ताम का लागी जारी लगडाउन खुकुलो पार्ना सुरुगारेका छन। संक्रमीत संक्याका आधारमा विश्वकै पाचो प्रभावी जर्मनीले सोंबार बाट साना पसल खोलना अनुमति द्यकुछा भने परिक्ष्या नजिकीदे गरेका विध्धालायर कलेजिस्तु चार्युगारने भाहेकुछा जर्मनीले गता साता मात्र संक्रमन दर घडते गायेकुर कोबिड उनाइस महामारी नियंत्रन में रहेकु दावी गरेकुछियो एद देपी उसले दोस्रों चरणको संक्रमन फईलान सक्ने भन्दै सबैलाय सचेत रहाना आग्रह गरेकुछियो पोल्यानले पनी सोंबार बाटे सबै पार्क्र जंगल खुल्ला चे गणतंत्र व्याफार का लागी हवाई मार्ग सुचारू गरियेकुछ औरको यूरोपेली रास्ट अल्वानियाले खानी रत्तेलो उध्योक्सन चालन गर्ने भायेकुछ शंक्रमीत्र मिर्तक संख्या घर दे गयेका यूरोप का केही रास्टले ले लगडाउन खुकु आधार मा इटाली पसी अती प्रभावित स्पेन रफ्रांस ले पनी अजै केई साता कड़ाई गरने भायेका शन। इस्पेन मा यूरोप के अती कड़ा लगडाउन जारी रहे पनी बालबालिका का लागी भने औरको साता वाट केई समय घर भाहीर जाना दीने शा। यूरोप मा मात्र बिश्चो को लगभग आधा आर्थात दस लाख पचास हजार बंदा बड़ी कोबीड उन्नाईस संक्रमी छन र मिर्तक संक्या एक लाख बंदा बड़ी पुगे कुछा। हवस्ता आजका लागी नेपाल समाचार अपडेट एती नहीं भोली पनी नया नया समाचार का सात्मा उपस्तित होने नहीं छाऊ। सुचना समाचार जानकारी मुलक सामागरी हरु का लागी PMC TV नेपाल लाई सब्सक्राइब गरना न भुलनो हला। झाल झाल